नमस्कार, Bihar के डिजिटल मीडिया का जनक Bharat Live देख रहे हैं। Bihar राजनीति की मरुभूमि है। ऐसे में आपको बता दें कि जैसे जैसे उपचुनाव की तिथि नजदीक आ रही है, वैसे ही Bihar में राजनीतिक सहमत का खेल लगातार जारी है। इसी बीच आपको बता दें कि उपचुनाव से ठीक पहले जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो, जाप सुप्रीमो पप्पू यादव जी की रिहाई हुई। आपको बता दें कि कोरोना काल में वे न्यायिक हिरासत में थे। एम्बुलेंस घोटाले को उजागर करने के बाद उन्हें जेल हो गई थी। इसके बाद वो लगातार रिहाई की गुहार लगा रहे थे और उपचुनाव से ठीक पहले उनकी रिहाई हुई, जिसके बाद राजद ने उन पर सवाल भी खड़ा किया था। लेकिन आपको बता दें कि इस बार उपचुनाव में बहुत सारे समीकरण बदले हैं। पप्पू यादव जी की रिहाई के साथ ही ये खबर भी तैरने लगी थी कि पप्पू यादव जी अपनी पार्टी यानी कि जन अधिकार पार्टी का जो विलय है वह Congress में कराने जा रहे हैं। Congress के कई विधायकों ने इस बात की पुष्टि भी कर दी और उन्होंने कहा कि पप्पू यादव जी अपनी पार्टी का जो विलय है वह Congress में कराना चाह रहे हैं। इसको लेकर के Congress के आला कमान से बात हो रही है। हालांकि पप्पू यादव जी इस पूरे प्रकरण पर कुछ नहीं बोले, लेकिन जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे उसी समय Congress अपने प्रत्याशी तारापुर और कुशेश्वर स्थान में उतार दिया और स्पष्ट कर दिया कि पप्पू यादव जी के साथ अभी कोई बातचीत नहीं हुई है। हालांकि पप्पू यादव जी राहुल गांधी से मुलाकात करने के लिए गए भी थे, जिसके बाद खबर आई कि राहुल गांधी जी से उनकी मुलाकात नहीं हो गई। लेकिन अब आपको बता दें कि जाप ने भी दोनों जगह अपने प्रत्याशियों को उतार दिया था, Congress भी उतारी हुई है। लेकिन जैसे जैसे चुनावी तिथि नजदीक आ रही है, वैसे वैसे राजनीतिक समीकरण जो है वो बदलते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि Bihar Congress के जो अध्यक्ष हैं मदन मोहन झा, उन्होंने जाप सुप्रीमो पप्पू यादव जी को चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में उन्होंने मांग की है, उन्होंने कहा है, पप्पू यादव जी से आग्रह किया है कि आप जो है दोनों सीटों पर Congress के प्रत्याशियों के लिए जो है आप क्षेत्ररक्षण करें, Congress के प्रत्याशियों को समर्थन दें। इसके लिए उन्होंने चिट्ठी में इस बात का जिक्र किया है कि आपकी जो बात हुई है, जो Bihar Congress के प्रभारी हैं भक्त चरण दास जी, उसके आलोक में ये बात वो कहना चाहते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं पप्पू यादव जी और Congress के आला कमान के बीच लगातार बातचीत जारी है और जिसके बाद Bihar Congress के अध्यक्ष मदन मोहन झा जी ने पप्पू यादव जी से समर्थन देने की अपील की है। इस उपचुनाव में Congress के साथ खड़ा होने का उन्होंने अपील किया है। अब ये बड़ी बात है कि पप्पू यादव जी लगातार Congress के लिए कह रहे थे और कह रहे थे कि Congress के साथ आनी चाहिए, Bihar में जितने भी दल हैं, छोटे दल हैं, उन्हें एक बेहतर भविष्य के लिए। ऐसे में Congress के द्वारा चिट्ठी लिखा जाना उपचुनाव के दौरान जब दोनों पार्टी के प्रत्याशी हैं मैदान में, इस पर एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। बहुत बड़ी खबर देनी है, यानी कि अब सीधे इसे देख करके माना जा रहा है कि उस चिट्ठी में जो मदन मोहन झा जी ने आपको बता दें कि पप्पू यादव जी को लिखी थी, उसमें सीधे तौर पर लिखा था कि आपकी जो बातें हुई है Congress के Bihar प्रभारी भक्त चरण दास जी, उसके आलोक में ये बात कहना चाह रहे थे वो मदन मोहन झा जी। यानी कि स्पष्ट है, डील हो चुकी है। कन्हैया कुमार और हार्दिक पटेल जी के पटना आने के साथ ही आज दिन के एक बजे पप्पू यादव जी Congress को एक बड़ी खुशखबरी देने जा रहे हैं। विलय की भी चर्चा हो रही है सियासी गलियारों में, लेकिन Bharat Live की टीम उस पर अभी मुहर नहीं लगा रही है, क्योंकि पप्पू यादव जी के कई कार्यकर्ता पदाधिकारी कह चुके हैं कि विलय वाली बात पर अब हम लोग समझौता नहीं करेंगे, हमारे राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में ये तय हुआ है। लेकिन आपको बता दें कि राजनीति है, राजनीति में कुछ भी किसी भी फैसले पर पूर्ण विराम नहीं लगा रहता है। ऐसा नहीं है कि कोर्ट के फैसले की तरह कोई फैसला अगर लिख दिया जाए तो इसके बाद कलम की नींव तोड़ दी जाती है। तो राजनीति में कोई भी फैसला तात्कालिक ही होता है, ये फाइनल फैसला नहीं होता है। लेकिन अगर सबसे अधिक जिस बात की चर्चा है तो पप्पू यादव जी इस उपचुनाव में ही जो Congress के प्रत्याशी हैं तारापुर और कुशेश्वर स्थान से, उन्हें समर्थन दे सकते हैं। लेकिन अगर इतना बड़ा काम कर रहे हैं पप्पू यादव जी अपने प्रत्याशियों को पीछे हटा करके, और अगर बात करें तो Congress को समर्थन देने की बात कह रहे हैं, तो इसके एवज में पप्पू यादव जी को क्या मिल रहा है ये देखना दिलचस्प होगा। जुड़े Bharat Live के साथ खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन आज तय हो गया है कि एक बजे पप्पू यादव जी Congress को बड़ी खुशखबरी देने जा रहे हैं। जुड़े Bharat Live के साथ खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।